हालो स्टुडेंट्स कैसे आप सभी बिटा आज हमारे इस लेसन वन का लास्ट टॉपिक है जिसका नाम है एवपोरेशन पर इसके बाद एक और क्लास होगी जिसमें की हम एक्सराइस के क्वेशन अंसर करेंगे तो आज अपने लास्ट टॉपिक देखते हैं लास्ट टॉपि तो नगें तो लोग यह ना बेपाराइसेशन का ही चचते रही है हाँ क्या है जारा समझ लेते हैं वीपराइसेशन ने कासा प्रोसेस होता था जिसके अंदर की हमारे पास को अजा कि वह विपर फारम में कर लाद ने वेपरेज़ेशन के अंदर लिक्विड जो है गैस या वेपर फॉर्म में तेंवर्ट हो जाता था बट यह चीज होती थी एक फिक्ष तेंपरेचर अगर आप वो फिक्ष तेंपरेचर नहीं देंके तो लिक्विड से गैस का कन्वर्जन नहीं हो पाई बैटे एवपोरेशन में भी इग्जेक्ली यही होता है कि एवपोरेशन के अंदर लिक्विड जो है वो गैस या वेपर में कन्वर्ट हो जाता है पर यहां की मज़दार बात यह है कि यह होता है आट एनी टेंपरेचर किसी भी टेंपरेचर पे बिलो बिलो दा बॉलिंग पॉइंट क्या है लक्विड अपने वॉलिंग पॉहिंट पर ही तो लेपर में कन्वर्ट होता था है तो यथनी पर, लेक्विड जब दोखने, असी भी टेंपरेचर पर, जो कि उसके वेपरिराट ुखंप्रेचर एसरी से कम में रहा है तो यहां रहा है वपरभण और वाटर वह से कम भी कि हुआ है तो यहां है वाटर है वाटर का क्या हुआ है इवापोरेशन हुआ है हchae है शीज़ेट चलिया एफ यह कि आगे बढ़ते हैं हम थी आगे बढ़ते हैं incorporate between अब होगी वैटाइव खुद सी को स equipment किया समस्थेटी फोडिशन खर्फिल और लिकोएंड-वेब और gaseous form at any temperature below the boiling point है ना बेटा कहने का मतलब यह है कि liquid का gas या vapor form में convert होना boiling point से कम के temperature पे ही क्या कहलाता है बेटा evaporation कहलाता है क्या बेटा बेटा है अब बेटा ठीक है बटा तो यह हो गया हमारा आपकोरेशन evaporation हमने देख लिया अब सबसे बड़े सावाद हमारे देमाग में उड़ता है कि भईया इक बात बनादा आपकोरेशन होता है इस evaporation का cause क्या है है ना बेटा बिल्कुल यह सबादा मारे दिमार को उटना भी चाहिए कि what is the cause of evaporation evaporation का cause क्या है तो बेटा यह सुनिए evaporation का cause क्या है देखिए अगर कोई भी liquid हम देखें तो किसी भी liquid को अगरे हम देखें तो उस liquid के नो कही सारे अलग-अलग layers होते है जैसर मालगी जैकि अगर मैं एक कटोरी है उसमें पाली लखा है तो उसके पाली के जो layers होंगे मैं उसके अलग-अलग layers माल देता हम ठीक है अब ध्यांस से सुनिये बाद कि बैटा यह जो पांचो layers होंगे इनकी kinetic energy होगी इसकी होगी kinetic energy 1 इस layer के particles की kinetic energy 2 इस layer के particles की kinetic energy 3 इसकी kinetic energy 4 इसकी kinetic energy 5 और इसकी होगी kinetic energy 6 हाँ ना बैटा kinetic energy 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 layers और 6 layer की kinetic energy प्रोड़ छे kinetic energy आप एड़े देखिए एक छोड़ी सी बात है उसको यहां पर समझने जरूरी है कि जो हमारे liquids होते हैं आच्छा मैं आपसे पूछाँ कि बैटा इनमे से सबसे top layer कौन सी है मुझे बता हो तो आप क्या बोलोगे layer 1 बैटा एक बात आपको हमेशा ध्यान दखने है कि जो top layer होती है किसी भी liquid की top layer के particles की kinetic energy सबसे high होती है यानि कि KE1 इन सबसे बहुत जाता होगा और अगर आप उस top layer के particles को hull किसी energy देते मतलब इस kinetic energy में आप hull किसी energy जो है बाहर से और improve कर दें तो यह जितने particles आपको दिख रहे हैं यह साले particles easy की क्या हो जाएंगे liquid form से gaseous form में convert हो जाएंगे ठील गया बैटा बहुत ही आदम से समझ मैं ही बात क्या कहा में है क्या कहा में कि बैटा किसी भी liquid में अलग-अलग layers होंगे अलग-अलग layers की kinetic energy अलग-अलग होगी जो top layer होगा top layer की kinetic energy सबसे जादा होगी तो उसको अगर आप थोड़ी सी energy दे तो उसके particle अपना state liquid से gas में अराम से change कर सकते हैं और इसी वज़े से adaptation होता है अब देखिए यह layer जो है particles की kinetic energy change कर ली यह चलेगा अब टोप की layer है आप किसी kinetic energy सबसे जादा होगी layer 2 के particles की फिर इनको energy मिलेगी ये भी convert हो जाएंगे फिर layer 3 top layer रहेगी इनको energy ये भी convert 4 top layer इनको energy ये convert 5 top layer, इनको energy 6 top layer, इनको energy ये convert ऐसे ही करके दीले-दीले step by step step by step क्या होता है कि हमारा जो लिक्विड है वो गैसे स्कॉमने कर्वाइट हो जाता है और यह कर्वर्जन होती है बिलो दा बॉइलिंग पॉइंट के नीचे बिलो दा बॉइलिंग ठीक है तो बेटा अगर हमसे कोई पूछें कि कॉज आपकोरेशन का क्या है तो दिख लीजिए आपकोरेशन antikos of operation in thefanisher require liquid in the top layer of liquid the particles have more kinetic energy in the top layer of liquid liquid the particles have more kinetic energy as compared to as compared to rest of the the rest of the particles and the particles of top layer and the particles of top layer can absorb energy from surrounding and get converted in get converted into vapor state vapor state below the boiling point of liquid below the boiling point of liquid okay get better yeah cause of operation factors affecting evaporation last topic factors affecting evaporation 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 factors factors answer the first factor change in temperature we want to understand factors affecting evaporation change in temperature temperature how to increase evaporation kinetic energy evaporation fast temperature temperature if the particles of energy can be evaporation can be slow example the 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 close in from separate the tempor the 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 है नहीं बिटा तो एक्लेम्पल में लिख जेते हैं कि दब ख्लोज ड्राइब इसी ली इन समर ऐस कम्पेर तू अस कम्पेर तू लिक्विड अच्छा आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं दूसरा प्रिटर प्रिटा चेंज इन सल्फेस एड़र तो अगर बिटा सल्फेस एलिया को हम बढ़ाएंगे को शल्फेस इस नहीं भ如果你 बाशां किना उस्रपेस से प्रेसिपशल किस तरह дав Sabbath इंगे तो और मिटा सर्फेस एलिया को कान заключ energy की में बढ़ानी है उनकी संख्या जादा में फिक है तो यारी कि हमारे पास number of particle तो महिंए नंदय काई पार्टीकल ज़ाधा अंगे जिनकी सारी पार्टिकल जाधा में पढ़ेगी और इस वज़े से जो हमारा आपकोरेशन है वह जादा होगा और सब्सक्राइब कम अब समझे इस बात को कि बैटे कहने का मतलब क्या है देखिए बैटा जैसे एक इग्जाम्पल देते हैं मालीजे में यह मेरी टी-शेट है इस टी-शेट को यह गर्दी हो गई गर्दे होने के बाद मैंने इसको धोने के लिए डाला अब मुझे इसको सुखाना है तो सुखाते टाइन पे मेरे पास दो ऑप्शन्स हैं एक ऑप्शन्स कि मैं इसको ऐसे गोल नूल जैसे भी है वैसे बना करके और कहीं रख को सुखने के लिए और दूसरे कि जिस तरीके से मैं इसको पहना है इसी तरीके से मैं इसको पूरा फैला करके जितना जादा हो सके किसी तार पे, किसी रस Municip North Party सुखने की पर होल मौर करके डालने था चिए प्शलत कर ऐसे जब प्छलाकर डालने को में जब लुब करके डालने पर पर बॉल्मूल जब कर दिया तरह इतना सटिर्ट तो घे तक अधिक अड़ा है जो कि अब फसके लिए हैं वो कैसा इंद9 अब on Hmm अब जादा अच्छे से बढ़ सकती है और अब जादा अच्छे से बढ़ सकती है और अब पुरेशन भी तेज होगा इसका एक्जाम्पल जो मैंने अभी दिया की वी श्ट्रेच दर प्लोस वें वी ड्राइब अब आप इसको देख लीजिए दो फैक्टर सोर बचे है बस हमारे फास्ट ठीक है दो ती फैक्टर सोर बचे है अब अब पुरेशन रिलेटेड फिर आब अब अब पुरेशन की यसे करता है वो देखेंगे और उससे जुड़े हम प्रशन आंसर्स करेंगे उसके बाद हमार फिर बस एक क्लास पर चलते हैं तीसरा प्रब्राइब है चेंज इन हमेड़ी समझने से पहले सबसे पहले तो हमको यह समझना पड़ेगा कि होती है तो पाता है हमारे हमारे आखास के वाता रान में हमारे वायुमर्डल में पानी की यानी की वाटर के कितने droplets हैं, कितने particles, So the amount of water present in the atmosphere is called humidity, हमारे atmosphere में कितना water present है, कितने water droplets, molecules present हैं, उसी को हम बोलते है, humidity, ठीक है पेटा, so the amount of water present in our atmosphere is called humidity है अच्छा चलिए आगे बढ़ते हैं आगे बढ़के थोड़ा अच्छे समझते हैं कि बेटा देखिए अब कैसे अफ्रेक करेगा कि माल लीजे कि हमारे आसपासर जो इंवार्मेंट है वेटा जो एक्मोस्पेर है उसमें हुमेडिटी जाता है है यूमेडिटी जो है हुमे तो हुमेडिटी जाता है तो पार्टिकल्स होंगे अट्मोस्पेर में वाटर के वह भी जाता होंगे अब बढ़क भाएंग से समझने की कोशिच करेगा कि एक्मोस्पेर में और पहले से वाटर के डॉपलेट्स है हमारे सरफेस पे माल नीचे जमीन है जमीन का है हमने पान जाएंगे क्या समझे आप इस बात को बेटा ये कुछ ऐसा ही है कि बहुत इसको समझना कि बेटे हम खाना खाते हैं भूग लगने पे हैं ना ठीक है तो अगर हमारा पेट पहले से भरा हुआ है पूरा भरा होगा जितना कि उसको भरा होना चाहिए तो हम और खाना इस नहीं झाएगे आड मैडे बेटेभ और आधा नहीं माढा उसको सब्सक्राइसाए इसका ऐट सर्छा अगल को AAA अमें सब्सक्राइब इसको एक्मोस्टेर बढ़ेगा ना बैटा अच्छा चलिए फोर जो प्रेक्टर है वह हमारा वेंड स्पीड कैसे अफेक्ट करता है ध्यान जो सुनेगा कि बैटा वेंड की स्पीड जितनी जादा होगी बैड का करेगी कि हुमेंडिटी को उतना ही कम करेगी कि अब बैटा ये भी समाज लीजे कि वेंड जो है वह कम किया से करेगी जब बैटा वेंड की स्पीड होती है अच्छी आजी और यह ब्लोग होने वाली जो है अपने साथ वाटर के डॉकेट्स को भी लेजाती है तो रड़ ओ ऐक्मोस्पेर में से वाटर के डॉपलेच जो है वो निनुफ हो गया है तो रड़ा जो पेता इसका लगित fact जाता होगी और हो पुरिशन स्लो होगा इसका एक्जाम्पल बेटा वेड़ स्पीड का की जब विंड ब्लो होती है जो विंड़ी डेज होते हैं जब हवा देज चलती है तो उस थाइंपे कपड़े जल भी सूप जाते हैं अच्छा और लास्ट पॉइंट जो है बेटा जुस पर की अवापोरिशन डिपेंट करता है यह लास्ट पॉइंट जो है हमारा यह लास्ट पॉइंट है नेचर ओफ लिकुड कि हमारे लुइड के अंदर इंठर पार्टिक्ल फोर्स ऑपर सेफीट के टोड़ने के लिए ज्यांदा होगा दो आ सब्सक्राइब वह कुम होगा पॉरिषर गें माने इट ऑवरेशन जो वह कैसा होगा और नादर है अगर आइज ये परकम है तो कयो वहों कैसा वहोगा कम भोगा पर आप पॉरेशन कैसा होगा इसके इसमें साथ हुआ खीक एक्जांपल धून एक्जांपल की जो पैटरोल होता है पैटरोल जादा जलती है वो पोरेट को जाता है as compared to water क्योंकि पैटरोल का जो आपका boiling point होता है वो कम होता है वो 320 Kelvin के आसपास होता है और water का 373 Kelvin होता है ठीक है बेटा अब लाज्ट टॉपिक के पास चलते हैं जिसका नाम है evaporation call school ठीक है बेटा evaporation call school तो बेटा ये देखेंगे हम इसमें इस टॉपिक में कि evaporation जो है evaporation की स्तरीके से cooling करता है कि स्तरीके से ठंडक पहुचाने में मदद करते है तो बेटा देखिए evaporation के अंदर क्या होता है यह हम अच्छे से समझ चुके है है ना वापरेशन के अंदर का होता है कि हमारे पास एक लिकुड होता है लिकुड के अलगळा होता है यह लिकुड के लेंटीक होती यह लív react क्राहिए करता है जो सरांडिंग है सरांडिंग से एनर्जी लेता है और सरांडिंग से एनर्जी और लेकर अब ऐसने क्या कि कि surrounding की जो energy थी न बेटा उसको decrease कर दिया और surrounding की energy decrease होने की वज़े से जो surrounding है वो पहले से cool हो गया ठंडा हो गया और इस तरीके से evaporation जो है वो cooling करता है तो ये topic डाल के लिए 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 evaporation cause cooling एक question लिखेजिए how does evaporation cause cooling evaporation cooling कैसे करता है अब answer लिखेजिए इसका during evaporation during evaporation particles of liquid particles of liquid absorb energy from surrounding due to this due to this the energy of environment the energy of environment decrease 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 and and in this way in this way evaporation cause cooling ठीक है बिटा चली आईए अब हम आगे बढ़ते हैं अब ये जो chapter है chapter पुड़ा पुड़ा अपना finish होता है अब evaporation cause cooling से जोड़े कुछ questions हैं वो हमको करने हैं तो उन questions को मैं बोलूँगा और उनके answers बोलूँगा उनको अब हम करेंगे ठीक है बेटा चार या पांच questions है और पार्टरी करोणपती question है उनमें से एक दो questions बड़े ही आलाम से ख़र साल paper में आते हैं थीक है करोणपती या team marks में आते हैं तो वो सारे questions हमको अच्छ से नहीं है तो चली आएए शुरू करते हैं नहीं है आए तो ये हमारे पास questions है पांचव क्रोणपती questions है ठीक है पांचो के पांचव और इसमें से कोई ना कोई फेपर में आता है तो चलिए मैं आपको समझाता हूँ और अंसस लिखांगा लिखते हैं question number one बुल रहा है कि desert cooler जो है वो ज्यादा better cool करता है dry days में ऐसा क्यों क्योंकि desert cooler जो है वो evaporation principle पे work करता है और desert cooler क्या करता है कि desert cooler के अंदर जो water होता है यह क्या करता है कि surrounding से जो heat है surrounding से heat को absorb करता है और surrounding की heat को absorb करके यह क्या करता है कि surrounding का temperature उसको low कर देता है जिसकी वैसे कि desert cooler जो है वो भी cool हो जाता है तो लिखिए इसका answer desert cooler work on the desert cooler work on the principle of evaporation desert cooler work on the principle of evaporation principle of evaporation it absorbs heat from surrounding heat from surrounding to evaporate to evaporate to evaporate water to evaporate water present in it present in it and we feel cool and we feel cool question number 2 earthen pot matka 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 מתka matka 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 matk और यह चीज रिपीट होते रहती है, तो इसी वज़े से मठ्टे में रखा पानी ठंडरा रहता है, तो लिखिए earthen pot, earthen pot contain, contain, earthen pot contain microscopic holes in it, the other pot contains microscopic holes in it which let the water present in the pot to come out to come up this water this water absorb absorb heat from other pot and surrounding heat from other pot and surrounding to get evaporate to get evaporate and decrease the temperature and decrease the temperature of pot and surrounding decrease the temperature of pot and surrounding in this way in this way evaporation cause cooling in other pot question no.3 question no.3 our pumps when we have perfume petrol acetone nail polish remover when we have to add to the water so we have to do it because we have to do it when we have to do it कुछा है इन चीजों नें क्या ही है मैं आ गर्म का ऑलडग करें आप नियुक्त लेघ्रे मैं उड़ व्र आ न्र। वह घ्रद शेयर कंब हम हो जाएगा और पांग जाए अभ़रेगा तो लिखिए है कौन प्रिप्पर और ओफ्यूं है जोननर्ग s acetone, pectone or perfume have low boiling points have low boiling points and they absorb and they absorb they absorb heat heat of our pump of our pump to get evaporate to get evaporate and in this way and in this way our pump feel cool our pump feel cool question number 4 की हम जो है कोई भी गरम पानी होता है चाए होती है, दूद होती है उसको हम कब की जगह जो प्रेट होती है या प्रेटोरी होती है उससे पीना जाला असान क्यों रहता है तो देखिए बेटा समझते है अगर एक कब होगा तो कब का जो साइस होता है वो छोटा होता है तो कब के लिए क्या होगा मिटा अभी कुछ देर पहला हमने सर्पेस एरिया की बात की थी है तो कब के केस में जो बटा सर्पेस एरिया होगा आवापोरेशन के लिए वो कैसा होगा चोटा होगा, surface area कम तो याद है, evaporation भी slow होगा, बट अगर plate की बात करें, तो plate के case में, जो चाए होगी हमादी या जो दूद होगा, या जो पानी होगा, उसके लिए surface area जादा रहे, surface area जादा तो evaporation जादा, और जब भी ठंडा हो लेगा, तो लिखे इसका answer, it is easy to say it is easy to say milk hot milk hot milk tea or water hot milk tea or water from from saucer rather than cup from saucer rather than cup because because saucer has large surface area as compared to cup because saucer has large surface area as compared to cup and and this cause this cause fast evaporation this cause fast evaporation in cup sorry in saucer as compared to cup last question last question last question question या यह क्वेश्यन ऐसे भी मूझे कोचा जाता ह है कि दबें कप्डें के कुछ पहले होता है फेली बाद नेचुनल फैपल होने की वज़े से कॉटन के अंदर कई सारे चोड़े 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 चाली है मुझे पसीना आ रहा है, тоб PF魔法 काणों शपश कर दिया है थो अबी टी चर्शन बेटा गर्मी लगने की वज़ह से पसीना आ रहा है मतलब मेरी बाइन का टेंक सेवी क्या होगा, जाधा हो और सरूंडिंग में गर्मी है तब ही तो मुझे वेविल लग रही है ना तो surrounding का भी temperature क्या होगा जादा होगा अब ये जो water है जो की squatting की decent पे आ रखाया के ये water क्या करेगा surrounding से और मेरी body से energy लेगा और energy लेके क्या हो जाएगा evaporate हो जाएगा और जब evaporate हो जाएगा तो surrounding का और मेरी body का temperature कैसे हो जाएगा कम हो जाएगा और मुझे कैसा लएगा ठंडा ठंडा लगे बराबर चलिए आईए answer लिख लेते हैं लेखिए in summer days in summer days in summer days we should wear we should wear cotton clothes cotton clothes because because cotton is a natural fiber because cotton is a natural fiber and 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 it absorbs the sweat absorb the sweat absorb the sweat and expose it to the surrounding and and expose it to the surrounding where this sweat where this sweat absorb energy absorb energy from body from body and environment from body and environment and get evaporated and get evaporated and this cause and this cause decrease in decrease in body temperature and we feel cool and we feel cool like a no questions and we feel like we feel like we feel like and then we feel like we feel like we feel like it's okay so ionized मतब जिन में charge हूँ ठीक है charge क्या होता ही हम आगे पढ़ेंगे तो plasma होते है high energy ionized gases जो की जाधा तर पाए जाते हैं कहां कहां पे sun में पाए जाएंगे, star में पाए जाएंगे जो neon sign bulb होते हैं उन में पाए जाएंगे BEC जो है बेटा BEC दो महान scientist लोगों के नाम पर ये इस matter का नाम पढ़ा है BEC stand for BOS हमारे Indian scientist थे सरसर्देंदरनाथ BOS तो BOS E stand for Einstein ठीक है? and C stand for Condense तो BOS Einstein Condense ठीक है बेटा? BEC stands for BOS Einstein Condense BOS Einstein Condense के अंदर क्या बोगता है? तो BOS Einstein Condense जो है सरसर्देंदरनाथ BOS ने कुछ calculations किये थे और वो calculations Einstein को दिखा है और उन दोनों जोनों ने मिल करके ये कहा कि हाँ हम 5th state of matter हमने discover कर लिया है BOS Einstein Condense के अंदर हम क्या करते हैं? कि एक ऐसी gas लेते हैं जिसकी की जो density होती है उसकी density हवा के सौवे हिस्से से हवा के हजार में हिस्से जितनी होती है मतलब हवा की density को आप 100 से सौसे हजार से 100 या 1000 से डिवाइड करो तो जितनी density आएगी हवा की उतनी density वाली हमको gas लेते हैं और फिर इस gas को हम condense कर देंगे तो condense कर देंगे पर ये gas ये VEC 5th state of matter में convert हो जाए ठीक है पैटा? तीन American scientist थे, physicist थे तो उने लोगों ने मिल करके इस 5th state of matter को बनाया था जिसके ने उनको Nobel Prize भी मिला था 1920 में साज अतिंदरनाथ बोस्ट ने VEC जो है उसको इनवेंट किया था तो बेटा, chapter होता है हमारा पूरा-पूरा खतम exercise के questions बाकी है अगले video lesson में exercise के भी questions होंगे सारे सारे मैं आपको करूँगा और उसके बाद फिटे चक्तर फिनिश ठीक है बेटा तो चलिए फिर मिलते हैं last class में इस शेप्टर की जय ही जय ही कि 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 कर दो कि यह झाल झाल